हेलो फ्रेंड, आप सबी का स्वागत है वैजी पंच में और आज हम लेकर आए हैं इस्टेंट मसाला मिल्क ये मसाला हम पहले से बनाके स्टोर करके रख सकती हैं ये बहुत टेस्टे लगता है मिल्क में और हैड़ी भी होता है तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है मिल्क का मसाला बनाने के लिए हम लेंगे 25 बादाम, 10 पिस्ता, 10 काले मिर्च और 5 छोटी हरी लाइची के डाने इसके डाने निकाल लिजिए और इन 4 चीजों को ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिजिए और बाड में एक चुटकी केसर इस तर से क्रस्ट करके डालेंगे तो इस तर से हमारा ये मिल्क का पाउडर बन जाएगा और फिर अगर आप मिल्क में जाग चाती हैं तो आप हैंड बीटर का यूज कर सकते हैं और इसमें मैं हाफ टीस्पून ये डाल रहा हूँ पाउडर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें मैंने चीनी बिल्कुल भी नहीं मिलाई हैं तो आप अपने स्वादुमसार चीनी मिलाई हैं और जिनको चीनी नहीं पसंद है तो ये ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है ये छोटा कप है तो मैंने हाफ टीस्पून मसाला यूज किया है इतनी क्वांटिटी में हम ऐसे बारा कप मसाला मिल्क बना सकते हैं तो आप इसे अभी से बनाकर रख लिजिए आगे खोली भी आ रही है तब भी ये बहुत अच्छा लगेगा और तभी पिर जब भी आपक